Hello friends, welcome back to my channel Manisha rasoi ghar, जहाँ मिलेगा बिहार का स्वाद। चलो फिर आज बनाते हैं बिहार मे बनने वाली मछुए की सब्जी, जिसे हम लोग बेसन की barfi की सब्जी भी कहते हैं और मैं इसे काजू कतली वाली बेसन की सब्जी भी कहती हूँ। इसे बनाने के लिए हमने दाल को आधे घंटे पहले भिगो दिया। दाल जब तक भीग रहे हैं बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। हमने पेस्ट बनाने के लिए लिया है एक चम्मच गोल मरीच, एक चम्मच जीरा और थोड़ा सा लहसुन की कलियाँ, थोड़ी सी अदरक और चार पांच हरी मिर्च। हमने पानी ऐड करके इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लिया। अब हम लिए हैं चार मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे हमने चॉपर की हेल्प से चॉप कर लिया। ये चॉपर बहुत ही हेल्पफुल है। जल्दबाजी में अगर आप खाना बना रहे हो तो इसे ज़रूर यूज़ करें, बहुत फटाफट आपका काम करता है। फिर हमने सारे प्याज को महीन कट कर लिया, मतलब चॉप कर लिया। उसके बाद हम लेंगे टमाटर, जिसका हम पेस्ट बनाएंगे। हमने लिया है दो टमाटर, जिसको हमने फोर टू एट पीसेस में कट करके स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। टमाटर का पेस्ट बनाने के बाद हम सेम जार में दाल को भी पीस लेंगे। अब हमारी दाल अच्छी तरीके से फूल गई है। आप दाल को ट्रांसफ़र कर दो जार में और उसके बाद उसे अच्छे तरीके से पीस लो। दाल एकदम स्मूथ पीसनी चाहिए। आप इसे पानी ऐड कर कर के एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना। हमने इसमें लगभग हाफ गिलास पानी का यूज़। हमारा पेस्ट बन गया। अब हम इसे एक कटोरा में ट्रांसफ़र करेंगे। आपकी जो पेस्ट जार में लगी है ना, उसे भी आप धो के इसमें ऐड कर देना। फिर इसमें हम ऐड करेंगे नमक, हल्दी, तीन चम्मच अदरक लहसुन वाली पेस्ट और हम इसमें ऐड करेंगे मिर्च पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी कसूरी मेथी। इन सबको मिक्स कर दो। फिर हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और कढ़ाई को आप बहुत अच्छी तरीके से गरम कीजिएगा। कढ़ाई गरम होने के बाद आप ये बैटर डाल दो इसमें। ये आपकी कढ़ाई में चिपकेगी, लेकिन आप इसे चलाते रहो और तब तक इसे पकाना है जब तक आपके ये टाइट डो ना बन जाए। आटा को गूंद के जैसा होता है ना, वैसा बन जाएगा। आप इसे चलाते रहना। इस प्रोसेस में थोड़ी सी मेहनत है, लेकिन रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आता है।
और बेसन की ये सब्ज़ी खा के बहुत ही अच्छी लगती है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। आप ऐसे चलाते रहे और आपकी जो कढ़ाई में चिपक रही है उसे निकालते रहे। देखिए ये अब डो बनने लगा। थोड़ी देर बाद सारे कढ़ाई की चिपके हुई डो बन जाएँगे। देखिए सब निकल गई ना। अब इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और पानी के हेल्प से आप इसे प्लेट में फैला लीजिएगा हाथ से। अगर आप हाथ से नहीं कर पा रहे तो आप ये चम, चम्मच से भी कर सकते हैं। इसे प्लेट पे ट्रांसफ़र करते ही फटाफट आपको प्लेट में फैलाना है। पानी लगा लगा के मैंने प्लेट में पूरा इसे फैला लिया, स्प्रेड कर दिया पूरा। उसके बाद जब ये ठंडा हो जाएँगे, पाँच मिनट लगेंगे इसे ठंडा हो जाने में, उसके बाद हम इसे barfi के शेप में कट कर लेंगे। इस तरह से आप एक बार बना के देखें बेसन की सब्ज़ी। आप बार बार ऐसे बनाना पसंद करेंगे, ये बहुत ही टेस्टी बन के आता है। आप इसे डायरेक्ट ऐसे भी कट करके ग्रेवी लगा सकते हैं, लेकिन हम लोग इसे फ्राई करके ग्रेवी लगाते हैं। फ्राई करने के बाद इसमें और भी टेस्ट बढ़ जाता है। जिन्हें हेल्दी वर्जन में चाहिए ये, वो डायरेक्ट ऐसे भी ग्रेवी लगा सकते हैं। आप इसको ऐसे भी खा सकते हो, ये बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हम इसे फ्राई करके खाते हैं और ऐसे भी खाते हैं। फिर हम क्या करेंगे, सबको फ्राई कर लेंगे तेल को गरम करके, और इसे मीडियम फ्लेम पे आप क्रिस्पी ब्राउन होने तक फ्राई कर लो। सारे पकोड़े फ्राई हो जाएँगे तो फिर हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसके बाद हम ग्रेवी के प्रोसेस में जाएँगे। ग्रेवी लगाने के लिए हमने एक कढ़ाई चढ़ाया, उसमें मस्टर्ड ऑयल लिया, हमने कुछ साबुत मसाले लिए, तेज़पत्ता, जीरा, लाल मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी। हमने इसे तड़काया, फिर हमने ऐड किया चॉप्ड ओनियन।
फिर हमने इसे थोड़ा सा पिंकिश तक फ्राई किया, पिंकिश होने तक। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे कलर बहुत बढ़िया आता है ग्रेवी का। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच हल्दी। एक मिनट तक आपको हल्दी फ्राई करना है। उसके बाद आप ऐड कर दो इसमें अदरक लहसुन वाली पेस्ट और इसे आप दो से तीन मिनट फ्राई कर दो हाई फ्लेम पे। फिर आप इसमें फटाफट ऐड करो टमाटो पेस्ट और आप इसमें ऐड कर दो नमक। टमाटो पेस्ट के साथ ही हमने धनिया पाउडर भी ऐड कर दिया दो चम्मच और मिक्स करके हम इसे फाइव मिनट तक लो फ्लेम पे रख दिया। फाइव मिनट बाद हमारे मसाले थोड़े पक गए। अब हम इसे फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट और फिर हम जब सारा ऑयल सेपरेट हो जाएगा तो हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद हमने एक चम्मच गरम मसाला ऐड किया है और पानी में एक बॉयल आने देंगे। उसके बाद हम इसमें पकौड़ा ऐड कर देंगे। पकौड़ा ऐड करने के बाद आपको दो मिनट बॉयल करना है और हमारा बेसन की barfi वाली सब्जी बनके तैयार हो गई। हम इसे सर्व कर लेंगे स्टीम राइस के साथ। हमने थोड़ा सा ड्राई पकौड़ा भी छोड़ दिए थे, जिसे हम अभी सर्व कर लेंगे। आपको ये रेसिपी besan की barfi वाली सब्जी की कैसी लगी ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी सारी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी सारी वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.